सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और ये है Redmi Watch 3 Active, एक बजट smart watch जिसको हम Amazon से थ्री थाउजेंड रुपीज़ में परचेज किए थे। फिलहाल Amazon पे ग्रेट इंडियन सेल चल रहा है, तो आप इसको ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में परचेज कर सकते हैं एंड जहां से आप परचेज कर सकते हैं उसका लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। इस वीडियो में हम इसका डिटेल्ड setup इसके कंपैटिबल Mi Fitness app के साथ विथ android phone share करेंगे। अगर आप आईफोन के साथ इसका setup वीडियो देखना चाहते हैं, क्योंकि Redmi का ये smart watch Android as well as iOS devices के साथ Compatible है, तो अगर आप आईफोन के साथ इसका setup देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसके अलावा smart watch को हम पिछले दस दिनों से यूज कर रहे हैं, तो इस वीडियो में हम आपके साथ इसका detailed review शेयर करेंगे, जो भी इसमें features मिलता है वॉच में एज वेल एज जो भी इसमें हेल्थ मॉनिटरिंग features मिलता है like sleep monitoring, heart rate monitoring, S P O two monitoring, वो सब features कितना एक्यूरेटली वर्क करता है, कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहा, वो डिटेल में आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। स्टार्ट करते हैं। Redmi Watch 3 Active के साथ आपको बॉक्स में एक इस तरीके का USB type A to magnetic charging cable मिल जाता है, जिसका मैग्नेटिक स्ट्रेंथ जो है ना वॉच के साथ काफी अच्छा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, काफी स्ट्रांगली वॉच के साथ कनेक्ट हो जाता है। एंड Redmi का जो पिछला दो स्मार्ट वॉचेस इंडिया में था, Redmi Watch 2 Lite and ये Redmi Watch 3 Active, दोनों के साथ जो है आपको सेम टाइप का चार्जिंग कनेक्टर पिन वाला चार्जिंग केबल मिलता है। तो अगर एक ब्रांड अपने सारे स्मार्ट वॉचेस के लिए सेम टाइप का चार्जिंग केबल यूज करती है एंड अपने सारे स्मार्ट वॉचेस के लिए अगर सेम Compatible app रखती है, तो यूजर को भी जो है ना बेटर एक्सपीरियंस मिलता है एंड I think brand को भी सुविधा होता है अपडेट्स के थ्रू अपने ऐप के स्टेबिलिटी को मेंटेन रखने के लिए, और इससे यूजर को भी जो है ना अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। इसके अलावा Redmi Watch 3 Active का आपको इस तरीके का एक यूजर मैनुअल बॉक्स में मिल जाता है। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको इस यूजर मैनुअल का जरूरत नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे Redmi Watch 3 Active के बॉक्स पे जो है ना कुछ हाईलाइटेड features मेंशन्ड है, जैसे कि टॉप पे आप देख सकते हैं कि ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। 1.83 इंचेस का आपको इसमें एलसीडी बड़े साइज का डिस्प्ले मिल जाता है। इसके अलावा 24/7 heart rate monitoring, SpO2 monitoring जैसा फीचर मिल जाता है। एज वेल एज यहाँ पे आपको Mi Fitness app के थ्रू 200 प्लस वॉच फेसेस का सपोर्ट मिल जाएगा। 100 प्लस वर्कआउट मोड्स देखने के लिए मिलता है। अप टू 12 डेज का बैटरी लाइफ है एंड वॉच में 289 mAh का बैटरी कैपेसिटी मिलता है एंड बैटरी लाइफ कैसा है वो हम आपके साथ वीडियो में आगे शेयर करेंगे। इसके अलावा 5 ATM water resistance rating के साथ आता है एंड मेरे पास ये जो कलर है ये प्लेटिनम ग्रे कलर है, इसका एक ब्लैक कलर वाला वेरिएंट भी आता है, आप उसके लिए भी जा सकते हैं। एंड वॉच का बिल्ड जो है वो कंप्लीटली प्लास्टिक का है। बैक साइड में आपको हार्ड प्लास्टिक मिलता है एंड साइड में जो फ्रेम है वो भी प्लास्टिक बिल्ड में ही है। एंड आपको कुछ इस तरीके का स्ट्रैप वाला डिजाइन देखने के लिए मिलता है एंड इस स्ट्रैप डिजाइन के साथ आप Redmi Watch 3 Active को कुछ इस तरीके से जो है ना अपने रिस्ट पे पहन सकते हैं। एंड यहाँ पे जो ये एक्स्ट्रा स्ट्रैप रहता है ये यहाँ पे अंदर चला जाता है, तो कुछ इस तरीके का आपको जो है ना लुक निकल के आता है। बाकी अगर आपका रिस्ट जो है ना वो बहुत ज्यादा थिक नहीं है तो भी ये smart watch जो है ना आपके रिस्ट पे बहुत बड़ा नहीं लगने वाला है। एंड ये जो स्ट्रैप है इसको कस्टमाइज करना भी बहुत ईजी है। तो यहाँ पे आपको जो है ना इस तरीके का स्प्रिंग लोडेड डिजाइन देखने के लिए मिलता है। जस्ट यहाँ पे आप इस तरीके से जो है ना इन स्ट्रैप्स को बाहर निकाल सकते हैं एंड अगर आप कस्टमाइज करना चाहें तो आप इजीली कस्टमाइज कर सकते हैं। बाकी आप देख सकते हैं कि पीछे में यहाँ पे आपको सेंसर्स मिल जाता है, चार्जिंग कनेक्टर पिंस मिल जाता है। इस साइड में यहाँ पे स्पीकर वेंट है एंड यहाँ पे माइक के लिए होल है। एक सिंगल आपको बटन देखने के लिए मिलता है। इसको किस तरीके से यूज करना है वो हम लोग वीडियो में आगे देखेंगे। एंड वॉच के स्ट्रैप्स को लगाना भी बहुत ईजी है, इस तरीके से आप इसको ईजिली लगा सकते हैं। अब फटाफट से वॉच को टर्न ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो आपको सिंगल बटन मिलता है इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है एंड यहाँ पे मी का लोगो आ गया है। उसके बाद आपको एक क्यूआर कोड देखने के लिए मिल जाता है एंड इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से Mi Fitness App इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम अपने फोन से जो है ना इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेते हैं। आपको इस तरीके का पेज देखने के लिए मिल जाएगा। डाउनलोड के ऊपर आप टैप करेंगे एंड आप प्ले स्टोर पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे, जहां से आप Mi Fitness App को डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हैं। हम ऑलरेडी इसको डाउनलोड किए हुए हैं तो हम फटाफट से इस ऐप को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको स्टार्ट के ऊपर टैप करना है, फिर टर्म्स एंड कंडीशंस देखने के लिए मिलेगा, जहां पे user agreement and privacy policy को आपको टिक करना है। यूजर एक्सपीरियंस प्रोग्राम को आप अनटिक रहने दीजिएगा, अग्री के ऊपर टैप कीजिएगा, फिर आपका रीजन ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट के ऊपर टैप कीजिएगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मेरा Mi Fitness App का होम पेज आ चुका है। एंड यहाँ पे आपके पास साइन इन का भी ऑप्शन है, तो अगर आप अपने वॉच के डेटा को सिंक रखना चाहते हैं अपने Mi Fitness App के साथ तो आप यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं। साइन इन करने के लिए आपके पास मी अकाउंट का ऑप्शन है, या फिर साइन इन वाया एसएमएस के ऊपर टैप करके अपना फोन नंबर एंटर करके एंड उस पर जो ओटीपी रिसीव होगा वो एंटर करके भी आप यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं। अगर आप Mi Fitness App में साइन इन करते हैं तो आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे कि आपका जेंडर, आपका डेट ऑफ बर्थ, वो सब जो है ना सेलेक्ट करना पड़ेगा। आपका हाइट यहाँ पे आपको फीड करना पड़ेगा। आप अपना लास्ट कैलकुलेटेड वेट जो है वो यहाँ पे एंटर कर सकते हैं एंड यहाँ पे टर्न ऑन सिंक को आप ओके कर सकते हैं। इससे जो भी आपका प्रीवियस डेटा होगा आपके वॉच के साथ वो सब Mi Fitness App में सिंक हो जाएगा। सो यहाँ पे Mi Fitness App के होम पेज पे जो भी एक्टिविटी रिलेटेड डेटा है वो देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा जो भी हेल्थ मॉनिटरिंग features है उनका स्टेटिस्टिक्स देखने के लिए मिल जाएगा। वर्कआउट सेक्शन में आपको outdoor running, treadmill, walking, outdoor cycling जैसा मोड्स देखने के लिए मिलता है। And Redmi Watch 3 Active में बिल्ट इन जीपीएस का फीचर नहीं है, तो ये आपके स्मार्टफोन के जीपीएस को यूज करेगा। तो during outdoor running, walking, outdoor cycling अगर आप अपने स्मार्टफोन को अपने smart watch के साथ कैरी करते हैं तो जो भी आप रूट लेते हैं वो आपको इस ऐप में देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जस्ट लोकेशन का परमिशन जो है वो अलाउ करना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम डिवाइस सेक्शन में जाते हैं तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Redmi Watch 3 Active show कर रहा है। अगर नहीं शो करता है तो आप यहाँ पे प्लस के आइकन पे टैप करके भी Redmi Watch 3 Active को कनेक्ट कर सकते हैं। जस्ट यहाँ पे हमको कनेक्ट के ऊपर टैप करना है एंड यहाँ पे ट्रांसफर वाया ब्लूटूथ का एक फीचर मिलता है, जिसके कारण आप इस smart watch को जो है ना ऑटोमेटिकली अपने एक फोन से दूसरे फोन पे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो जस्ट यहाँ पे हम इसको एग्री कर देते हैं। इसके अलावा जो भी परमिशंस यहाँ पे चाहिए जैसे कि नियर बाय डिवाइसेस का परमिशन, उनको आपको अलाउ करना पड़ेगा। एंड वापस हम यहाँ पे कनेक्ट के ऊपर टैप करते हैं तो आप देख सकते हैं कि Redmi Watch 3 Active जो है वो कनेक्टिंग शो कर रहा है। एंड इस तरीके से जो है ना आपको पेयरिंग रिक्वेस्ट आपके smartphone as well as smart watch पे देखने के लिए मिल जाएगा, तो जिसको आपको पेयर कर लेना है इस तरीके से क्विकली। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉच जो है वो पेयर्ड लिखा हुआ आ रहा है। एंड यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर टैप करते हैं बिकॉज यहाँ पे एक अपडेट शो कर रहा है 4.7 7.87 वर्जन नंबर है। तो फटाफट से हम इसको डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लेते हैं। ऐसे तो आपके वॉच का डेटा आपके Mi Fitness App के साथ ऑटोमेटिकली सिंक हो जाता है। अगर सिंक नहीं होता तो यहाँ पे आपको सिंक का एक बटन देखने के लिए मिलता है, इसके ऊपर टैप करके भी आप सिंक कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे मैनेज वॉच फेस का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर टैप करना है। एंड यहाँ पे आपको काफी सारा वॉच फेसेस देखने के लिए मिलता है। तो 200 प्लस वॉच फेसेस का इसमें सपोर्ट है। तो जो भी वॉच फेस आपको यूज करना हो जस्ट उसके ऊपर टैप करना है एंड अप्लाई करना है एंड वो वॉच फेस आपके स्मार्ट वॉच में देखने के लिए मिल जाएगा। एंड यहाँ पे टॉप पे आपको कुछ कैटेगरीज भी देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे पॉपुलर है, फिर एडिटर्स पिक है, फिर सिंपल है, फॉर्मल है। एंड यहाँ पे कैटेगरीज पे अगर हम टैप करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफी सारा कैटेगरीज है। तो जिस भी वॉच फेस को आपको यूज करना है जस्ट उस वॉच फेस के ऊपर टैप करना है एंड अप्लाई के ऊपर टैप करना है, डाउनलोड के ऊपर टैप करना है एंड वो वॉच फेस जो है ना वो ऑटोमेटिकली आपके वॉच के साथ सिंक हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉच फेस जो है वो अप्लाई हो गया है। इसी तरीके से अगर आपको अपने फोन के गैलरी में से किसी इमेज को as a watch face use करना है तो यहाँ पे आपको कैटेगरी में कस्टम का ऑप्शन मिलता है, या फिर आपको वॉच फेस के होम पेज पे भी कस्टम का ऑप्शन मिलता है, जस्ट इसके ऊपर टैप करना है। एंड यहाँ पे आपको फाइव टाइप का फॉर्मेट देखने के लिए मिल जाएगा। किसी भी एक फॉर्मेट को आप सेलेक्ट कर लीजिए। फिर यहाँ पे आपको कस्टम फोटो का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको टैप करना है एंड अपने फोन के गैलरी को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद गैलरी में से किसी भी एक फोटो को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद इसके प्रीव्यू को इस तरीके से मैनेज कर लीजिए। कंटिन्यू के ऊपर आपको टैप करना है एंड अप्लाई के ऊपर टैप करना है, डाउनलोड के ऊपर टैप करना है एंड इंस्टेंटली जो भी आपका Custom Watch Face है, जो भी आप अपने, बट अगर आप वॉच फेस अप्लाई करने का ट्राई कर रहे हैं, not enough storage space show कर रहा है, तो आपको जो है ना बैक जाना होगा एंड आपको यहाँ पे माई वॉच फेसेस का जो ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे माई वॉच फेस में जो है ना five built in watch faces अब शो करने लगा है। तो किसी भी एक वॉच फेस को यहाँ से हमको पहले डिलीट करना पड़ेगा। एंड अब अगर हम यहाँ पे Custom Watch Face को अप्लाई करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है अपडेट एंड इंस्टेंटली जो है ना विद इन फ्यू सेकेंड्स आपका जो Custom Watch Face है वो आपके वॉच के साथ सिंक हो जाएगा एंड आपके फोन के गैलरी में जो भी इमेज है वो आपके वॉच के ऊपर as a watch face show करने लगेगा इस तरीके से। एंड वॉच फेस सेक्शन में ही जो आपके वॉच में built in five watch faces रहता है उसको आप यहाँ पे लोकल सेक्शन में जाके उनके बीच में स्विच कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर हमको वॉच फेस चेंज करना है तो जस्ट अप्लाई के ऊपर टैप करेंगे एंड इंस्टेंटली ये चेंज हो जाएगा। एंड ये जो बिल्ट इन वॉच फेसेस है इसको डायरेक्टली आप अपने वॉच में से भी चेंज कर सकते हैं, जो हम आपको वीडियो में आगे दिखाएंगे। वॉच फेस के बाद यहाँ पे आपको ऐप नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, जस्ट यहाँ पे आपको इसको ओके करना है एंड यहाँ पे Mi Fitness App को नोटिफिकेशन एक्सेस अलाउ करना है। उसके बाद आपको Mi Fitness App में ऐप नोटिफिकेशन को इनेबल करना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है receive only when phone is locked, मतलब जब आपका फ़ोन का स्क्रीन ऑफ रहेगा या आपका फ़ोन लॉक्ड कंडीशन में रहेगा तभी आपके फ़ोन पे आने वाला नोटिफिकेशन आपको आपके वॉच पे रिसीव होगा। तो इस सेटिंग को आप इनेबल कर लीजिएगा, इससे आपके वॉच का बैटरी जो है ना वो ज़्यादा लंबे समय तक चलेगा। जब भी नोटिफिकेशन आए तब आपके वॉच का स्क्रीन वेक कर जाए, वो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। तो अगर आप चाहते हैं तो आप इसको इनेबल रख सकते हैं। अगर आप अपने फ़ोन पे आ रहे सारे नोटिफिकेशंस को आप अपने वॉच पे देखना चाहते हैं, सिंक करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप सिंक ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर सकते हैं। या फिर अगर आप किसी स्पेसिफिक ऐप का नोटिफिकेशन अपने वॉच पे देखना चाहते हैं तो फिर आपको यहाँ पे कस्टम नोटिफिकेशन के ऊपर टैप करना है। तो जो भी ऐप आपके फ़ोन में इंस्टॉल्ड है वो सारा ऐप्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद जिन ऐप्स का नोटिफिकेशन आप अपने वॉच पे देखना चाहते हैं, जस्ट आपको उनके सामने जो टॉगल स्विचेस देखने के लिए मिलता है ना, उन टॉगल स्विचेस को इनेबल कर देना है। तो आप अपने फ़ोन के ऐप्स का जितना ज़्यादा नोटिफिकेशन आप अपने वॉच पे इनेबल करते हैं उतना कम बैटरी लाइफ आपको आपके वॉच का देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे हम कुछ एप्लीकेशन जैसे कि व्हाट्सएप का, इसके अलावा इंस्टाग्राम का एंड जीमेल का नोटिफिकेशन यहाँ पे जो है इनेबल कर दिए हैं एंड डन के ऊपर टैप कर देते हैं। तो सिर्फ यही तीन एप्लीकेशन का जो भी नोटिफिकेशन मेरे फ़ोन पे आएगा वो हम अपने वॉच पे भी देख पाएंगे। तो इस तरीके से जो है ना आप कस्टमाइज कर सकते हैं नोटिफिकेशन सेटिंग को। नेक्स्ट यहाँ से अगर हम बैक जाते हैं तो आपको इनकमिंग कॉल्स का ऑप्शन मिलता है एंड यहाँ पे ऑप्टिमाइज इनकमिंग कॉल नोटिफिकेशन का ऑप्शन है एंड इस ऑप्शन को इनेबल करके इनकमिंग कॉल के दौरान आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटी को इंप्रूव कर सकते हैं। तो जस्ट यहाँ पे आप जैसे ही इनेबल करते हैं यहाँ पे आपको अलाउ करना पड़ेगा एंड कुछ परमिशन जैसे कि मेक फोन कॉल्स का परमिशन अलाउ करना पड़ेगा। फिर शो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन का आपको एक ऑप्शन मिलता है। तो अगर आप अपने वॉच पे जो भी कॉन्टैक्ट नंबर से फोन आता है, इनकमिंग कॉल आता है, उसका कॉलर नेम, कॉन्टैक्ट नेम देखना चाहते हैं तो जस्ट इस ऑप्शन को भी आपको इनेबल करना पड़ेगा एंड फिर आपको यहाँ पे जो है ना कॉन्टैक्ट का परमिशन अलाउ करना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे अलार्म का ऑप्शन मिल जाता है। तो अलार्म जो है वो आप Mi Fitness App में setup कर सकते हैं। आप अपने वॉच से भी अलार्म इनेबल कर सकते हैं। वेदर का ऑप्शन मिलता है जिसके लिए आपको वेदर अपडेट्स को इनेबल करना पड़ेगा। टेम्परेचर यूनिट चेंज कर सकते हैं एंड लोकेशन जो है ना अप टू फोर लोकेशंस आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको फेवरेट कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलता है जिसके ऊपर टैप करके जो है ना आप अपने फोन के कॉन्टैक्ट लिस्ट में से अप टू टेन कॉन्टैक्ट्स अपने वॉच में सिंक कर सकते हैं, जो आप इमरजेंसी में डायरेक्टली अपने वॉच से कॉल कनेक्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं। बट जब आप अपने वॉच से कॉल कनेक्ट करेंगे उन टेन फेवरेट कॉन्टैक्ट्स को, उस समय आपका फ़ोन और वॉच आपस में कनेक्टेड रहना चाहिए। तो जैसे यहाँ पे ऐड के ऊपर टैप करेंगे एंड उसके बाद मेरे फ़ोन का पूरा कॉन्टैक्ट लिस्ट यहाँ पे हमको देखने के लिए मिल जाएगा। तो जो भी टेन कॉन्टैक्ट्स आप अपने वॉच में ऐड करना चाहते हैं वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। सो यहाँ पे हम कुछ फेवरेट कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लिए हैं, ऐड के ऊपर टैप कर देते हैं एंड इस तरीके से जो है ना आप कुछ फेवरेट कॉन्टैक्ट्स को अपने वॉच के साथ सिंक कर सकते हैं। Next fitness and health section में Heart Rate Monitoring का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे कंटिन्यूस मॉनिटरिंग का ऑप्शन है एंड यहाँ पे स्मार्ट मोड है, या फिर आप इसकी फ्रीक्वेंसी को जो है ना चेंज कर सकते हैं वन मिनट, टेन मिनट या थर्टी मिनट। तो अगर आप स्मार्ट मोड वन मिनट या टेन मिनट का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तभी आप high heart rate alert and low heart rate वाला ऑप्शन जो है वो यूज कर पाएंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पे स्मार्ट के ऑप्शन को ही सेलेक्टेड रहने देते हैं एंड जितना फ्रीक्वेंसी को आप कम रखेंगे तो हार्ट रेट का डेटा आपके पास उतना ज्यादा आएगा, बट बैटरी लाइफ वॉच का उतना ही कम देखने के लिए आपको मिलेगा। तो फिलहाल हम यहाँ पे स्मार्ट मोड में ही इसको रहने देते हैं। हाई हार्ट रेट का ऑप्शन है तो यहाँ पे आप हाई हार्ट रेट अलर्ट का जो वैल्यू है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, लो हार्ट रेट अलर्ट का जो वैल्यू है उसको भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी नीचे यहाँ पे बताया गया है कि आपको आपके वॉच को कहाँ पे पहनना चाहिए अपने रिस्ट में। बैक जाते हैं तो यहाँ पे स्लीप का ऑप्शन है एंड स्लीप में यहाँ पे आपके पास advance monitoring and breathing score का ऑप्शन है। इन दोनों ही features को अगर आप यूज करते हैं तो बैटरी लाइफ आपको आपके वॉच पे काफ़ी कम देखने के लिए मिलेगा। मींस जितना ज़्यादा features आप यूज़ करेंगे उतना ही कम आपको बैटरी लाइफ देखने के लिए मिलेगा। एंड हम पिछले दस दिनों से यूज़ कर रहे हैं ना, तो हम सारे ही features को इनेबल करके ही यूज़ कर रहे हैं। तो वीडियो में आगे हम आपके साथ शेयर करेंगे कि बैटरी लाइफ एक्चुअल में कैसा देखने के लिए मिलता है। फिर ब्लड ऑक्सीजन का ऑप्शन है एंड यहाँ पे आप ऑल डे ट्रैकिंग को इनेबल कर सकते हैं। ऑल डे ट्रैकिंग को इनेबल करने पे ब्लड ऑक्सीजन का जो रिपोर्ट है वो तो आपको ऑल डे का मिलेगा, बट अगेन यहाँ पे बैटरी लाइफ जो है वो आपको कम देखने के लिए मिलेगा। फिर यहाँ पे ब्लड ऑक्सीजन का अलर्ट है, तो जैसे ही 90 परसेंट से डाउन जाएगा आपको एक अलर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। इस अलर्ट वैल्यू को आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे स्टैंडिंग का ऑप्शन मिलता है एंड यहाँ पे रिमाइंड टू स्टैंड अप का ऑप्शन है, इसको आप इनेबल कर सकते हैं। तो अगर आप कंटिन्यू एक घंटे तक कोई भी एक्टिविटी नहीं करते हैं, एक ही जगह पे बैठे रहते हैं, तो आपको एक स्टैंडिंग का रिमाइंडर आ जाएगा। और इसका डीएनडी टाइम आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। और ये जो स्टैंडिंग रिमाइंडर है इसका स्टार्ट टाइम और एंड टाइम भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मतलब कि सुबह को कितना बजे से लेके रात में कितने बजे तक आपको स्टैंडिंग रिमाइंडर आना चाहिए वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। एंड उसके लिए कोई डीएनडी टाइम, जैसे जब आप लंच कर रहे हो उस समय आप एक घंटा से ज़्यादा अगर बैठे रहते हैं तो उस दौरान के लिए आप डीएनडी टाइम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे सिस्टम सेटिंग में आपको विजेट्स का ऑप्शन मिलता है, तो जो भी विजेट वाला पेज है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ऐड के ऊपर टैप करके जो है ना आप विजेट का लेआउट चेंज कर सकते हैं। कोई अलग लेआउट के साथ कोई अलग विजेट अगर आपको ऐड करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारा आपको विजेट्स का ऑप्शन जो है वो देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलग अलग कलर के साथ यहाँ पे आपको स्टेप के लिए, कैलोरी के लिए, मूवमेंट के लिए, standing, heart rate, S P O two, stress, इन सब के लिए जो है ना यहाँ पे आपको काफ़ी सारा विजेट्स देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है ना हम S P O two, heart rate, sleep and stress का डेटा के साथ एक विजेट यहाँ पे क्रिएट किए हैं। जस्ट इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं एंड आप देख सकते हैं कि एक नया विजेट जो है वो ऐड हो गया है। वो विजेट आप अपने वॉच पे देख सकते हैं। उसके लिए जस्ट आपको होम पेज पे जो है ना स्वाइप करना होगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये न्यू विजेट यहाँ पे शो कर रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे शॉर्ट ऐप का ऑप्शन मिलता है, तो जो भी ऐप्स आपके वॉच पे देखने के लिए मिलता है उनके सीक्वेंस को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप जो है ना उनके सीक्वेंस को इस तरीके से ऊपर नीचे कर सकते हैं, या फिर अगर आप किसी ऐप को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे माइनस के ऊपर टैप करके आप उन ऐप्स को डिलीट कर सकते हैं अपने वॉच में से। नेक्स्ट यहाँ पे आपको स्लीप मोड देखने के लिए मिलता है और यहाँ पे आप स्लीप मोड को शेड्यूल कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि स्लीप मोड के टाइम के दौरान आपके वॉच पे ऑटोमेटिकली डीएनडी इनेबल हो जाएगा एंड रेज टू वेक का जो फीचर है वो ऑफ हो जाएगा। तो डीएनडी ऑन होने के कारण ओवरनाइट आपको जो है ना कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा and raise to wake feature off हो जाएगा। तो ओवरनाइट अगर आपके वॉच का स्क्रीन ऑटोमेटिकली ऑन होता है एंड उससे ओवरनाइट जो बैटरी ड्रेन होता है वो चीज़ भी यहाँ पे प्रिवेंट होगा। फिर यहाँ पे डीएनडी सिंक का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर टैप करके आप जो है ना यहाँ से डीएनडी सिंक को इनेबल कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि अगर आप अपने फोन पे डीएनडी इनेबल करते हैं, डू नॉट डिस्टर्ब इनेबल करते हैं, तो आपके वॉच पे भी डू नॉट डिस्टर्ब इनेबल हो जाएगा एंड आप अपने वॉच पे डू नॉट डिस्टर्ब इनेबल करते हैं तो आपके फोन पे भी डू नॉट डिस्टर्ब इनेबल हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको इमरजेंसी एसओएस का ऑप्शन मिलता है और यहाँ से आप इमरजेंसी एसओएस को इनेबल कर सकते हैं, एक फोन नंबर और एक नेम ऐड कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जो आपको वॉच पे सिंगल बटन मिलता है ना, इसको अगर आप थ्री टाइम प्रेस करेंगे क्विकली तो डायरेक्टली जो है ना आप उस इमरजेंसी नंबर पे कॉल कनेक्ट कर सकते हैं। जब आप इमरजेंसी नंबर पे कॉल कनेक्ट करेंगे उस समय आपका फ़ोन और आपका वॉच कनेक्टेड होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे सेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलता है और यहाँ से जो है ना आप अपने वॉच के लिए लॉक पिन सेट कर सकते हैं और ये पिन जो है ना डायरेक्टली आप अपने वॉच से भी सेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर हम पिन के ऊपर टैप करते हैं तो एक सिक्स डिजिट का पिन हमको यहाँ एंटर करना पड़ेगा दो बार एंड वो पिन हमको एवरी टाइम एंटर करना पड़ेगा जब भी वॉच का स्क्रीन ऑफ होगा और वापस जब हम उसको वेक करेंगे। और ये किस तरीके से setup करना है वो वॉच में हम आपको डायरेक्टली दिखाएंगे आगे। नेक्स्ट यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन मिलता है तो जो भी वॉच के लिए अपडेट होगा वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। फिर हेल्प सेंटर है, अबाउट डिवाइस है एंड अनपेयर करने का ऑप्शन मिलता है। सो ये था Mi Fitness App का कंप्लीट इंटरफेस। अब क्विकली जो है ना हम लोग देख लेते हैं कि वॉच का इंटरफेस कैसा देखने के लिए मिलता है। तो वॉच फेस के ऊपर अगर आप लॉन्ग टैप करते हैं तो जो भी बिल्ट इन वॉच फेसेस है एंड जिस वॉच फेस को आपको अप्लाई करना है उस वॉच फेस के ऊपर आके जस्ट आपको इस बटन को प्रेस करना है एंड वो वॉच फेस अप्लाई हो जाएगा। वॉच फेस के ऊपर अगर आप स्वाइप डाउन करते हैं तो जो भी नोटिफिकेशंस है वो आप यहाँ पे देख पाएंगे। अगर आप यहाँ पे वॉच फेस पे स्वाइप अप करते हैं तो एक कंट्रोल सेंटर आपको देखने के लिए मिल जाता है जहाँ पे बैटरी परसेंटेज, यहाँ पे ब्लूटूथ पेयरिंग स्टेटस, टाइम आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ से आप डीएनडी इनेबल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे कॉल एंड नोटिफिकेशन साउंड को इनेबल या डिसेबल करने का आपको ऑप्शन मिल जाता है। फिर रेज टू वेक फीचर को आप यहाँ से इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। फिर टॉर्च का आपको ऑप्शन मिल जाता है। फिर यहाँ पे आपको फाइंड माई डिवाइस का ऑप्शन मिलता है। इसके ऊपर टैप करके सर्च के ऊपर टैप करेंगे तो आपका जो कनेक्टेड फोन होगा उसके ऊपर इस तरीके से रिंग प्ले होगा और आप अपने डिवाइस को फाइंड कर सकते हैं। एंड जब आप फाइंड माई डिवाइस का यूज करके अपने फोन को फाइंड आउट कर लेते हैं, स्टॉप पे टैप करके जो है ना आप इस रिंग को बंद कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे सेटिंग देखने के लिए मिलता है जो हम लोग आगे देखेंगे। फिर यहाँ पे आपको एक थिएटर मोड देखने के लिए मिलता है, कितने ड्यूरेशन के लिए आपको इनेबल करना है वो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे आपको एक क्लियर वाटर वाला ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इसके ऊपर टैप करेंगे ना तो आपका जो वॉच का स्पीकर है उस पर एक साउंड प्ले होगा, जो भी वाटर्स अंदर गया होगा स्पीकर वेंट में वो सारा बाहर निकल जाएगा। और उसके बाद जो है ना आपको अपने वॉच को शेक करना होगा एंड उसके बाद ये क्लियर वाटर मोड जो है वो ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं शेक का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पे अगर हम कुछ इस तरीके से इसको शेक कर देते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉच जो है ना वापस से नॉर्मल हो चुका है।
एंड लास्ट यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है वेक फॉर सर्टेन टाइम का। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका वॉच जो है वो सर्टेन टाइम तक उसका स्क्रीन जो है वो वेकअप मोड में ही रहे तो यहाँ पे आप इस ऑप्शन को इनेबल कर सकते हैं। अब जैसे इस ऑप्शन को अगर हम इनेबल कर दिए तो मेरे वॉच का स्क्रीन जो है ना वो पाँच मिनट तक ऑफ नहीं होगा। अब लास्ट यहाँ पे हम लोग सेटिंग में देखते हैं तो यहाँ पे वॉच फेसेस का ऑप्शन है और ये वॉच फेसेस जो इनबिल्ट है वो ऑलरेडी हम आपको दिखा ही चुके हैं। नेक्स्ट यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग में आपको साइलेंट का ऑप्शन मिलता है। साइलेंट का ऑप्शन इनेबल करने पे जो भी आपका इनकमिंग कॉल एंड नोटिफिकेशन का साउंड है वो साइलेंट होगा, बट आपका अलार्म और टाइमर का जो साउंड है वो नॉर्मली ही वर्क करेगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको अलार्म साउंड का ऑप्शन मिलता है जिसको आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं। इसके अलावा जो इनकमिंग कॉल का रिंगटोन आपके वॉच पे प्ले होता है उसके साउंड को भी आप यहाँ से इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे आपको वाइब्रेशन स्ट्रेंथ का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे स्ट्रॉन्ग एंड नॉर्मल का ऑप्शन है, तो फिलहाल यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ही सेलेक्टेड है तो वो रहने देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है, डिस्प्ले में आपको ब्राइटनेस का ऑप्शन मिलता है एंड यहाँ पे आपको जो है ना इस ब्राइटनेस स्लाइडर के हेल्प से हम ये दिखाने का कोशिश कर रहे हैं कि इसका जो टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी स्मूथ है एंड काफ़ी स्मूथली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम इसकी ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हैं। एंड इसका जो मैक्स ब्राइटनेस है, डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है, आउटडोर विजिबिलिटी में भी आपको कोई इशू नहीं आएगा। मैक्सिमम 450 निट्स का इसमें आपको पीक ब्राइटनेस देखने के लिए मिलता है। फिर यहाँ पे आपको ऑटो लॉक का ऑप्शन मिलता है, मतलब कि ऑटोमेटिकली कितने देर के बाद स्क्रीन ऑफ होना चाहिए वो टाइम आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको रेज टू वेक का फीचर मिलता है, जिसको आप ऑल डे के लिए इनेबल कर सकते हैं या फिर इसके टाइम को आप शेड्यूल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको स्क्रीन ऑन फॉर का ऑप्शन मिलता है, मतलब कि कंटिन्यू अगर आप चाहते हैं कि आपके फोन का स्क्रीन फाइव मिनट, टेन मिनट या फिफ्टीन मिनट तक ऑन रहे या फिर ट्वेंटी मिनट तक ऑन रहे तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। इसके अलावा इस वॉच में एलसीडी डिस्प्ले है, बट दो बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर हमको लगा, जैसे कि कवर टू स्लिप का आपको ऑप्शन मिल जाता है, Double tap to wake का ऑप्शन मिल जाता है। अगर हम इन दोनों ही ऑप्शंस को इनेबल करते हैं तो आप देख सकते हैं कि मेरे वॉच का डिस्प्ले ऑन है और अगर हम इसको इस तरीके से कवर करते हैं मेरे वॉच का डिस्प्ले ऑफ हो गया। डबल टैप करके हम इसको इस तरीके से वेक कर सकते हैं, फिर कवर करके इसको ऑफ कर सकते हैं, डबल टैप करके वेक कर सकते हैं। तो ये फीचर हमको काफी इंपॉर्टेंट लगा इस वॉच के डिस्प्ले सेटिंग में। डिस्प्ले के बाद यहाँ पे मिल जाता है बैटरी सेटिंग। बैटरी सेटिंग में आप बैटरी परसेंटेज देख सकते हैं। यहाँ पे बैटरी सेवर मोड आपको देखने के लिए मिलता है और यहाँ से आप बैटरी सेवर मोड को इनेबल कर सकते हैं। फिर यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एवरेज शो कर रहा है। और यहाँ पे आप नीचे जाएंगे ना तो कौन कौन से सेटिंग के कारण बैटरी ज़्यादा ड्रेन हो रहा है वो आपको पता चल जाएगा। तो उन features को आप यहाँ से डायरेक्टली डिसेबल कर सकते हैं, जैसे कि all day S P O two tracking, advance sleep monitoring, breathing score, raise to wake, ये सारे features के कारण बैटरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा ड्रेन होता है। तो यहाँ से आप डायरेक्टली इसको अगर डिसेबल करते हैं तो आपको बैटरी लाइफ जो है वो बेटर देखने के लिए मिलेगा। फिर यहाँ पे आपको डीएनडी का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ से आप डीएनडी को ऑन कर सकते हैं या डीएनडी के टाइमिंग को शेड्यूल कर सकते हैं एंड इससे बैटरी लाइफ में थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिलेगा। फिलहाल हम इसको ऑफ रहने देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको लेआउट का ऑप्शन मिलता है, ग्रीड एंड लिस्ट का ऑप्शन है। ग्रीड के ऑप्शन में जो ऐप मेन्यू है वो कुछ इस तरीके से ग्रीड फॉर्मेट में देखने के लिए मिलता है एंड लिस्ट फॉर्मेट में जो ऐप मेन्यू है वो इस तरीके से लिस्ट फॉर्मेट में देखने के लिए मिलता है। लेआउट के बाद यहाँ पे पिन का ऑप्शन है। पिन को अगर हम सेलेक्ट करें, सेट पिन के ऊपर टैप करें, आपको सिक्स डिजिट का एक पिन जो है यहाँ पे एंटर कर देना है टू टाइम्स। तो यहाँ पे जो है ना हम दो बार इस पिन को एंटर कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पिन एंटर कर दिए, पिन सेट हो गया। अब अगर हम होम स्क्रीन पे जाते हैं, अपने वॉच की स्क्रीन को ऑफ करते हैं एंड यहाँ पे अगर हम इसको वेक करते हैं तो आप देखेंगे कि ऊपर में यहाँ पे लॉक का एक सिंबल दिख रहा है। अब अगर हम वॉच के किसी भी फीचर को यूज करना चाहते हैं तो पहले हमको वॉच को अनलॉक करना पड़ेगा, तो पहले हमको उस पिन को एंटर करना पड़ेगा, उसके बाद हम वॉच को नॉर्मली यूज कर पाएंगे। एंड फिर से पिन के ऊपर टैप करके ही आप इस टर्न ऑफ पिन को सेलेक्ट कर सकते हैं एंड वॉच का ये जो लॉक स्क्रीन पिन है इसको आप ऑफ कर सकते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे आपको सिस्टम सेटिंग मिलता है, जहाँ से आप इसको रीबूट कर सकते हैं या रीस्टार्ट कर सकते हैं, पावर ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको किसी नए फ़ोन के ऊपर अपने वॉच को ट्रांसफर करना है तो डायरेक्टली यहाँ पे कनेक्ट न्यू फ़ोन के ऊपर टैप करेंगे एंड आप इस वॉच को ट्रांसफर कर पाएंगे। इसके बाद आपको फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिल जाता है। नेक्स्ट वॉच फेस पे अगर आप स्वाइप लेफ्ट या स्वाइप राइट करते हैं तो ये सारा विजेट्स आपको देखने के लिए मिल जाएगा। विजेट्स को आप कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं वो ऑलरेडी हम आपको बताए हैं। किसी विजेट को डिलीट करना है या कुछ नया विजेट ऐड करना है तो वो सब आप खुद से Mi Fitness App में कर सकते हैं। एंड वॉच फेस पे रहते हुए इसमें जो सिंगल बटन मिलता है इसको अगर आप प्रेस करते हैं तो आप इसके मेन्यू में आ जाएंगे, जहां पे आप वर्कआउट मोड्स देख सकते हैं और काफ़ी सारा वर्कआउट मोड आपको देखने के लिए मिल जाता है इसमें। फिर एक्टिविटी, जो भी आप वर्कआउट करते हैं उनका डेटा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। स्टैट्स में जो भी आप कैलोरी बर्न करते हैं, स्टेप्स लेते हैं, वो सारा डेटा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। फिर Heart Rate Monitoring का फीचर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। एंड क्योंकि हम अपने वॉच को अपने रिस्ट पे नहीं पहने हुए हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेंसर जो है ना वो यहाँ पे ये डिटेक्ट कर ले रहा है एंड वॉच को रिस्ट में पहनने के लिए यहाँ पे हमको एडवाइस कर रहा है। एंड यहाँ पे अगर हम इसके Heart Rate Monitoring को review करें तो हम इसको जो है ना पल्स ऑक्सीमीटर एंड अपने सैमसंग गैलेक्सी वॉच फोर के साथ टेस्ट किए एंड हमको इसके Heart Rate Monitoring का डेटा जो है ना वो ninety nine to hundred percent accurate लगा। एंड डेस्क पे अगर हम Heart Rate Monitor करते हैं तो आप देख सकते हैं कि इसका सेंसर जो है वो डिटेक्ट कर लेता है कि वॉच आपके रिस्ट पे नहीं है। वहीं पे अगर हम SPO2 Monitor का बात करें, मेजर के ऊपर टैप करें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि इसका सेंसर डिटेक्ट कर लेता है। एंड SPO2 Monitor भी जो है ना हम पल्स ऑक्सीमीटर एंड सैमसंग के अपने वॉच फोर के साथ जब इसको टेस्ट किए तो वहां पे भी जो है ना पल्स ऑक्सीमीटर के साथ अगर हम इसके डेटा को देखते हैं ना तो हमको 99% एक्यूरेट लगा। मतलब इसका heart rate and SPO2 monitoring का जो डेटा है वो हमको बहुत एक्यूरेट लगा और वो आप क्लियरली देख सकते हैं स्क्रीन पे। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम sleep monitoring feature का बात करते हैं तो हम पिछले काफी दिनों से इस वॉच को यूज कर रहे हैं। ड्यूरिंग स्लीप भी हम काफी दिन इसको यूज किए हैं एंड जो बेड पे जाने का टाइम है एंड जो वेकअप टाइम है ना वो बहुत ही एक्यूरेटली ये डिटेक्ट कर लेता है। इसके बाद यहाँ पे आपको Stress Monitoring का फीचर मिलता है, इसको भी आप मेजर कर सकते हैं, बट उसके लिए भी आपको अपने वॉच को रिस्ट पे पहनना पड़ेगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी हम वॉच को रिस्ट पे नहीं पहने तो इसका सेंसर ये डिटेक्ट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे आपको वेदर का ऑप्शन मिल जाता है। तो दो लोकेशन हम Mi Fitness App में सेट किए थे एंड वो दोनों ही लोकेशन यहाँ पे शो कर रहा है। किसी भी लोकेशन के ऊपर टैप करके आप उसका डिटेल डेटा जो है वो देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे वॉच में इवेंट्स का ऑप्शन मिलता है एंड यहाँ पे turn on events in app show कर रहा है, बट ऐप में कहीं पे भी जो है ना हमको कोई भी इवेंट वाला सेटिंग जो है वो देखने के लिए नहीं मिला। इसके बाद यहाँ पे फेवरेट कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है, इसके ऊपर टैप करके जो भी कॉन्टैक्ट नंबर आप अपने फोन का अपने वॉच के साथ सिंक किए हैं वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ फेवरेट कॉन्टैक्ट हम सेट किए हैं एंड वो सारा कॉन्टैक्ट जो है वो यहाँ पे शो कर रहा है। एंड किसी भी कॉन्टैक्ट को अगर हम डायरेक्टली कॉल कनेक्ट करना चाहते हैं तो हम अपने वॉच से ही जो है ना यहाँ से कॉल कनेक्ट कर सकते हैं। एंड मेरे फ़ोन से इस तरीके से ये कॉल कनेक्ट हो जाएगा। कॉल को हम कट कर सकते हैं, कॉल को हम आंसर कर सकते हैं डायरेक्टली वॉच के थ्रू। नेक्स्ट यहाँ पे कॉल यानी डायलर का ऑप्शन मिल जाता है, तो अप टू 20 कॉल हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं एंड यहाँ पे आप इसको क्लियर कर सकते हैं। कीपैड का आपको ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर टैप करके डायरेक्टली अगर आप किसी नंबर पर कॉल कनेक्ट करना चाहें तो यहाँ से आप अपने वॉच से कॉल कनेक्ट कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपने फ़ोन के थ्रू अपने वॉच से कॉल कनेक्ट कर पाएंगे।
एंड आप अपने वॉच से ही कॉल को आंसर भी कर पाएंगे। एंड अगर आप अपने कनेक्टेड फ़ोन पे कोई म्यूजिक प्ले कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको कॉल के बाद म्यूजिक का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर टैप करके आप म्यूजिक का नेम देख सकते हैं। एंड यहाँ से जो है ना आप नेक्स्ट ट्रैक में स्विच कर सकते हैं, या फिर अगर आपको प्रीवियस ट्रैक पे जाना है तो वो भी आप कर सकते हैं। म्यूजिक को प्ले पॉज आप यहाँ से कर सकते हैं। म्यूजिक वॉल्यूम जो है वो आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे कैमरा यानी कैमरा शटर कंट्रोल का भी ऑप्शन मिलता है, तो जस्ट आपको कैमरा के ऊपर टैप करना है। एंड ये जो कैमरा शटर कंट्रोल है ये आपके फ़ोन के डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप के साथ वर्क करता है। जैसे यहाँ पे अगर हम अपने फ़ोन में कैमरा ऐप ओपन करते हैं, ओके के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शटर का ऑप्शन शो कर रहा है। एंड जैसे यहाँ पे हम कैमरा शटर के ऊपर टैप करते हैं अपने वॉच में, इंस्टेंटली आप देख सकते हैं कि मेरा फोटो जो है वो क्लिक हो जाता है इस तरीके से मेरे वॉच से। तो इस तरीके से रिमोटली जो है ना आप अपने वॉच से जो है ना फोटो क्लिक कर सकते हैं अपने फ़ोन पे। इसके अलावा इसमें आपको टाइमर का भी ऑप्शन मिलता है, तो इसके ऊपर टैप करके थ्री सेकंड या फाइव सेकंड का टाइमर जो है वो आप इनेबल कर सकते हैं। एंड इस तरीके से जो है ना थ्री सेकंड के टाइमर के साथ या फाइव सेकंड के टाइमर के साथ आप अपने फ़ोन के कैमरा ऐप के थ्रू जो है ना फोटो क्लिक कर सकते हैं इस कैमरा कंट्रोलर का यूज करके। नेक्स्ट यहाँ पे आपको अलार्म का ऑप्शन मिलता है। अलार्म जो है यहाँ से आप अपने वॉच से डायरेक्टली सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको इसमें स्टॉप वॉच का फीचर भी मिल जाता है, एज वेल एज यहाँ पे टाइमर का भी फीचर मिल जाता है। तो कुछ प्रीसेट्स भी है एंड कस्टमाइज करके आप अपना जो है ना टाइमर क्रिएट भी कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट यहाँ पे फाइंड माई फोन का ऑप्शन है एंड फाइंड माई फोन किस तरीके से वर्क करता है वो हम आपको ऑलरेडी दिखा चुके हैं। सेटिंग का अगर हम बात करें तो ये कंप्लीट सेटिंग भी हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, क्या क्या है सब कुछ। सो यही था कंप्लीट Redmi Watch 3 Active का यूआई। नेक्स्ट यहाँ पे Redmi Watch 3 Active के अगर हम रेज टू वेक फीचर का बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा डीले देखने के लिए नहीं मिलता है। जैसे ही हम अपने रिस्ट को रेज करते हैं जो वॉच का डिस्प्ले है वो वेक कर जाता है। इसके अलावा जैसा कि हम आपको बताया कि Tap to screen off का फीचर मिलता है। इसके अलावा इस वॉच के साथ जो है ना आपको Double tap to wake का भी फीचर मिल जाता है। इसके अलावा डिस्प्ले का जो आउटडोर ब्राइटनेस है वो भी हमको काफ़ी अच्छा लगा। डायरेक्ट सनलाइट में भी आपको इस वॉच को यूज़ करने में एज सच कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। साथ ही जो कलर्स आता है ना वो भी काफ़ी वाइब्रेंट है, काफ़ी पंची सा कलर है, मतलब कि एमोलेड डिस्प्ले जैसा फील होता है। वो अलग बात है कि एलसीडी डिस्प्ले है तो आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जैसा जो फीचर है वो यूज नहीं कर सकते हैं। अगर आपके कनेक्टेड फोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आता है तो आपके वॉच पे कुछ इस तरीके से शो करेगा एंड यहाँ से आप क्विकली जो है ना आप कॉल को रिसीव कर सकते हैं, कॉल को आंसर कर सकते हैं। यहाँ से आपको माइक को म्यूट करने का ऑप्शन मिल जाता है, स्पीकर वॉल्यूम को इंक्रीज या डिक्रीज करने का ऑप्शन मिल जाता है एंड इसका स्पीकर जो है वो एडिक्वेटली हमको लाउड लगा। इमरजेंसी में अगर आपको कॉल को आंसर करना है तो इसके माइक एंड स्पीकर की क्वालिटी में हमको एज सच कोई भी इशू नहीं लगा। बाकी यहाँ से आप कॉल कट कर सकते हैं। एंड लास्ट अगर हम इसके बैटरी लाइफ का बात करते हैं तो अगर आप ब्राइटनेस लेवल को 70-80% के अराउंड यूज करते हैं एंड कुछ features जैसे अगर हम यहाँ पे बैटरी सेटिंग में जाएं ऑप्टिमाइजेशन में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम raise to wake, breathing score, advance sleep monitoring and all day SpO2 tracking का फीचर इनेबल किए हुए हैं। तो अगर आप all day SpO2 tracking, advance sleep monitoring and breathing score का फीचर डिसेबल करके अपने इस Redmi Watch 3 Active को यूज़ करते हैं एंड बहुत ज़्यादा कॉल्स जो है, इनकमिंग कॉल्स जो है वो आप इस वॉच के थ्रू नहीं लेते हैं तो आपको ईजिली फाइव डेज प्लस का बैटरी लाइफ मिल जाएगा।
एंड जो सेटिंग हम आपको वीडियो में दिखाए या जो सेटिंग आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इनेबल्ड है, तो ऐसे सारे features को, मैक्सिमम features को इस वॉच में जो भी मिलता है उसको अगर आप यूज़ करते हुए यूज़ करें तो इस Redmi Watch 3 Active में आपको 3 टू 4 डेज का बैटरी लाइफ मिल जाएगा, जो कि एक अच्छा बैटरी लाइफ हमको लगा। सो फ्रेंड्स, यही था Redmi Watch 3 Active smart watch। किस तरीके से आप इसके सारे features को यूज़ कर सकते हैं, custom watch face कैसे आप यूज़ कर सकते हैं, वो सब कुछ हम आपके साथ शेयर किए, पूरा detailed review हम आपके साथ शेयर किए। फिर भी अगर आपको इस Redmi Watch 3 Active से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। जहां से आप इस Redmi Watch 3 Active smart watch को परचेज कर सकते हैं, लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।